रिवुलिस इरिगेशन दुनिया भर में किसानों की जरूरत के अनुसार बने आधुनिक सूक्ष्म सिंचाई के समाधानों की एक व्यापक रेंज प्रदान करता है हर डिप सिस्टम पानी के स्रोथ से शुरू होती है वहां से पानी पाइप के जरिये पंपिंग स्टेशन तक पहुँचाया जाता है जहां सिस्टम के भीतर दबाव निर्मान किया जाता है फिल्ट्रेशन सिस्टम एक समान फसल व्रिधी हेतू कच्रा एवं रेती विरहीत जल वितरन सुनिश्चित करता है Fertigation System पौधों को पोशक द्रव्य पहुँचाता है और कंट्रोलर सिचाई प्रक्रिया को नियंत्रित करता है एक बार कंट्रोल हेड्स थापित किये जाने पर इसे मेन लाइन से जोड़ा जा सकता है जिससे पानी को खेत के विभिन विभागों में पहुचाया जाता है हर विभाग में अपना कंट्रोल हेड होता है जिसमें समर्पित कंट्रोल वॉल्व होता है विभाग के कंट्रोल हेड से PVC पाइप या मैनिफोल्ड लगा कर खेत में विस्तारत किया जाता है PVC पाइप या मैनिफोल्ड से drip lines जोड़ी जाती हैं और फसल की कतारों के करीब बिचाई जाती है पानी के स्रोच से drip lines तक, सिस्टम अब काम करने के लिए तयार है पंप शुरू करने के बाद पानी के स्रोच से सक्षन फिल्टर में पानी खीचा जाता है पंप द्वारा निर्मित जल दबाव के कारण सिस्टम सही ढंग से कार्य करने में सक्षम रहती है फिल्ट्रेशन सिस्टम कचरा एवं रेती पानी से अलग करती है जिससे सिस्टम लंबी अवधी तक अधिक परिणाम कारक तरीके से कार्यक्षम रहती है Fertigation System पोशक तत्वों की सटीक मात्रा प्रदान करता है जो वृद्धी के हर चरण में पौधों की विशिष्ट जरूरतों को पूरा करते है Main Line पर लगा Control Valve पानी के दबाव को नियमित करता है Valve आवश्चक दबाव कायम रखता है और सुनिश्चित करता है कि खेट के हर विभाग को सही मात्रा में पानी मिले Secondary Valve को सिचाई सुची के अनुसार शुरू किया जाता है Manifold में पानी भर जाने के बाद पूरे खेत में बिचे drip lines के जाल के माध्यम से पानी की बूंदे तपकना शुरू होती है Drip lineों में परियाप्ट और एक समान प्रवाह की निर्मिती होती है जिससे हर पूधे को बराबर मात्रा में पानी एवं पोशक तत्व मिलता है ब्रभावी सिंचन और सूरज की रोष्णी की सहायता से फसल मजबूत एवं स्वस्थि पौधों के रूप में बढ़ने लगते हैं रिवुलिस की डिप सिस्टम संपूर्ण सिचाई के मौसम में जब, जहां और जितनी जरूरत पड़ती है वहां पानी एवं पोशक तत्व पहुंचाती है जल इसके बिना प्रगती संभव नहीं